Hello friends, welcome back to my channel Divya baby life. I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं और आपकी गर्भ अवस्था बहुत अच्छे से चल रही है। प्रेगनेंसी का चौथा, पांचवा, छठा महीना जब शुरू हो जाता है तो बहुत सारी चीज़ों से आपको राहत मिल जाती है। यानी कि जो कहते हैं ना गोल्डन टाइम पीरियड, ये चौथे महीने से ही स्टार्ट होता है। प्रेगनेंसी को एंजॉय करने का जो टाइम पीरियड होता है वो चौथे महीने से स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि जो स्टार्टिंग के डेज होते हैं एक से लेकर तीन महीने, ये बहुत ज़्यादा बेकार वाले होते हैं एटी परसेंट महिलाओं के लिए, क्योंकि वॉमिटिंग, नोजिया, भूख ना लगना, स्मेल आना, खाने का टेस्ट चले जाना, जी कच्चा होना, नींद ज़्यादा आना, ये सारी चीज़ों को सेक्रीफाइस करना होता है स्टार्टिंग के डेज में। और ऐसा लगता है कि कब ये दो तीन महीने ख़त्म होंगे, क्योंकि एक एक दिन ना बहुत भारी लगता है उस टाइम पर जब वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा होती है। मेरे साथ भी ऐसा ही था, जब स्टार्टिंग में मुझे वॉमिटिंग थी तो एक एक दिन निकालना बहुत मुश्किल था। ऐसा मन करता था बस बेड पे लेटे रहो, कुछ ना करो, इतनी ज़्यादा वीकनेस आ जाती है वॉमिटिंग के बाद। मगर जब चौथा पाँचवा महीना स्टार्ट होता है तो धीरे धीरे जो वॉमिटिंग की प्रॉब्लम होती है वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाती है, भूख लगने लग जाती है, खाने का जो टेस्ट चला गया था वो आपको टेस्ट आने लग जाता है। और फिर कई बार मीठा खाने का मन करता है, कई बार तीखा खाने का मन करता है, डिपेंड करता है उस टाइम पे आपको क्या पसंद आ रहा है। तो ये चीज़ें जो होती हैं ना, बहुत हद तक आपको रिलीफ मिल जाता है। लेकिन एक ऐसी चीज़ों की प्रॉब्लम बढ़ जाती है चौथे पाँचवें छठे महीने में, जैसे कि गैस, एसिडिटी, कब्ज, भूख ना लगना, ये भी चीज़ रहती है। ये क्यों होती है पहले तो हम ये जान लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं कि इससे क्या आ, मतलब किस चीज़ का ये संकेत देता है। देखिए, जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी जर्नी बढ़ती है ना, आपका गर्भाशय भी वैसे वैसे बढ़ता है, क्योंकि बच्चा पेट में बड़ा होता है। देखिए, एक से लेकर तीन महीने तक सिर्फ बच्चा धीरे धीरे, पहले एक छोटे से सरसों के दाने जितना होता है पहले महीने में, फिर धीरे धीरे वो चने के दाने जितना होता है, फिर वो एक लेमन के जितना हो जाता है, धीरे धीरे उसके अंग बनना शुरू हो जाते हैं। और जब अंग बनना शुरू हो जाते हैं तो पेट में बच्चा फैलने लग जाता है, यानी कि बड़ा होने लग जाता है। फिर धीरे धीरे बच्चे की मूवमेंट आना शुरू हो जाती है, मूवमेंट अब उसकी आनी शुरू हो जाती है, यानी कि उसकी जो हड्डियाँ हैं वो मजबूत हो रही हैं। और जितना बच्चा ग्रोथ करता है, विकास करता है, उतना ही आपका गर्भाशय का भी जो मांसपेशियां हैं वो फैलना शुरू हो जाती हैं। और जब वो मांसपेशियां फैलती हैं तो आपको खुजली की प्रॉब्लम बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा इचिंग होने लग जाती है, कब्ज की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। क्योंकि कई बच्चे जब देखिए जैसे जैसे गर्भाशय बढ़ता है ना, तो कई बच्चे देखिए पेट के ऊपरी हिस्से में ज़्यादातर रहते हैं, कई बच्चे निचले हिस्से में रहते हैं। तो क्या होता है, जब बच्चा बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका होता है तो आपको सांस फूलने की प्रॉब्लम बढ़ जाती है, साथ ही साथ कब्ज की, गैस की प्रॉब्लम बनना शुरू हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? देखिए, बच्चा पेट के अंदर जहाँ उसको कंफर्टेबल लगता है ना, लेफ्ट राइट वहीं रहता है, वहीं आपको उसकी मूवमेंट ज़्यादा फील होती है।
लेकिन गैस की प्रॉब्लम एक्चुअल में बनती क्यों है? जैसे आप प्रेगनेंसी के टाइम में चाय कॉफ़ी का ज़्यादा सेवन कर रहे हो, कार्बोहाइड्रेट वाली ज़्यादा चीज़ें इंक्लूड कर रहे हो अपनी डाइट में, जिससे आपको गैस की प्रॉब्लम बनना शुरू हो जाती है। या फिर आप लंबे समय तक भूखा ले रह रहे हो तब भी गैस की प्रॉब्लम बनती है। प्रेगनेंसी एक ऐसी जर्नी होती है ना जिसमें आपको हर दो दो घंटे में कुछ ना कुछ खाना चाहिए। ज़्यादा लंबे समय तक अगर आप भूखा रहोगे तो आपको गैस की, अपच की प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। प्रेगनेंसी में मोस्टली महिलाओं को देखा गया कि कब्ज की प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है, क्योंकि जब बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता है तो जो हमारा किडनी का काम है वो डबल हो जाता है। वो ब्लड अच्छे से फिल्टर करता है ज़्यादा से ज़्यादा, कि जितना बच्चे को ब्लड अच्छे से पहुंचे उतना अच्छा है, उतना ही बच्चे का विकास होगा। तो किडनी का काम उस टाइम पर बढ़ जाता है, जिससे कि आपको जो बार बार यूरिन की प्रॉब्लम भी बढ़ती है। कई महिलाएँ तो देखिए बोलते हैं कि प्रेगनेंसी में नौवें आठवें महीने में बहुत बाथरूम आता है, लेकिन मुझे तो स्टार्टिंग में ही आ रहा है। वो इसलिए क्योंकि फिल्टर कर रहा है ब्लड किडनी, तो उससे क्या होता है जब ब्लड फिल्टर करता है किडनी तो आपको यूरिन का प्रेशर आता है और आप बार बार यूरिन जाते हो। तो वो एक नॉर्मल सिम्टम है, इसको देख के डरना घबराना नहीं है आपको। अब कई महिलाओं को जो गैस और कब्ज की प्रॉब्लम रहती है डाइजेशन सिस्टम में, कि प्रेगनेंसी में आप क्या करते हो, एकदम से बहुत सारा खाना खा लेते हो, और जिसे क्योंकि बच्चा पेट में बड़ा हो रहा है, फैल रहा है, आपकी मांसपेशियां फैल रही हैं और ऊपर से आप बहुत ज़्यादा खाना खा लेते हो, जो कि डाइजेशन धीरे धीरे नहीं हो पाता। इसीलिए गर्भावस्था में बोला जाता है हर दो दो घंटे में खाओ, ताकि आपको कब्ज, एसिडिटी की प्रॉब्लम ना हो। इससे जितना हो सके बचो तो बहुत अच्छा है। कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ें इंक्लूड ना करो, साथ ही साथ बाहर के जंक फूड, तला हुआ भुना हुआ मत खाओ, उससे भी डाइजेशन सिस्टम आपका ख़राब हो सकता है, कब्ज की प्रॉब्लम हो सकती है। और देखिए प्रेगनेंसी, अपनी जो प्रेगनेंसी की जर्नी होती है उसको जितना हेल्दी आप बनाओगे उतना अच्छा है। हेल्दी बनाने के लिए घर का खाना ही खाओ, लेकिन उसमें ज़्यादा चटाके, मसाले, स्पाइसी ये सब मत खाओ, क्योंकि इससे आपको गैस बन सकती है, एसिडिटी हो सकती है। सीने में जलन की प्रॉब्लम भी बहुत सारी महिलाओं को होती है प्रेगनेंसी में खासकर, वो इसीलिए क्योंकि देखिए बच्चा आपके पेट में ग्रो कर रहा है, फैल रहा है, और वो जब आप कुछ खाना पीना खाते हो, देखिए पेट में इतना बच्चा रहता है कि आपको सांस लेने में भी कई बार प्रॉब्लम होती है ना कि सांस फूलने लग जाती है, है ना। तो आप ऊपर से खाना खा लेते हो बहुत ज़्यादा, तो जब आप सांस लेते हो और ज़्यादा वो फूलने लग जाती है सांस, डाइजेशन सिस्टम स्लो हो जाता है उस टाइम पे, जिससे आपको कब्ज की, अपच की, एसिडिटी की प्रॉब्लम हो जाती है। खाना जब भी खाते हो, खाना खाने के तुरंत बाद कभी भी मत सो, थोड़ी सी सैर करो उसके बाद ही सो, क्योंकि अगर आप खाना खाने के तुरंत बाद सोओगे तो पेट में जो बेबी है उसको सांस अच्छे से नहीं जाती है और आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है, साथ साथ बच्चे को भी हो सकती है। तो थोड़ी सी वॉक करें, उसके बाद ही आप रेस्ट करें और क्वांटिटी में होकर खाना ज़रूर खाएं। मैंने हमेशा हर वीडियो में बोला है हर दो दो घंटे में गर्भवती महिला को कुछ ना कुछ खाना चाहिए, जिससे बेबी को जो हर एक दो दो घंटे में उसको न्यूट्रिशन मिलते रहे, ताकि उसका विकास पेट में अच्छे से होता रहे।
अब बात करते हैं बेबी गर्ल बेबी बॉय किस साइड रहते हैं। ये आप सबका बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। ऐसा माना जाता है लड़कियां राइट साइड ज़्यादा रहती हैं और लड़के लेफ्ट साइड ज़्यादा रहते हैं। बाकी ये डिपेंड करता है कि आपकी प्रेगनेंसी के क्या सिम्टम है, क्या हार्मोन है। ये हंड्रेड परसेंट साइंस इस चीज़ को नहीं मानता और ये हंड्रेड परसेंट कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि लड़कियाँ ज़्यादातर लेफ्ट या राइट रहती हैं। देखिए बच्चा माँ के पेट में उसको जहाँ जगह मिलती है वो वहाँ रहना पसंद करता है। बट ऐसा बोला जाता है लड़कियां राइट साइड रहती हैं, इस करके जब लड़की होने वाली होती है गर्भवती महिला के तो बहुत ज़्यादा गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम टिल नौवें महीने तक बनी रहती है। और जिन महिलाओं को गैस एसिडिटी नहीं होती, ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती पेट की, उनको बेबी बॉय होने के स्कोप ज़्यादा होते हैं। तो आप देख लीजिए आपकी प्रेगनेंसी में कौन सी प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करनी पड़ रही है। वैसे तो देखिए जो प्रॉब्लम ज़्यादा मेन होती है वो एक से लेकर तीन महीने तक ही होती है, जैसे वॉमिटिंग, नोजिया, गैस की एसिडिटी की प्रॉब्लम, क्योंकि उस टाइम पे कुछ डाइजेस्ट नहीं होता, वॉमिटिंग के थ्रू सब कुछ निकल जाता है तो पेट खाली हो जाता है, जिससे गैस बनना शुरू हो जाती है, एसिडिटी होना शुरू हो जाती है। लेकिन आपका देखिए प्रेगनेंसी का चौथा, पाँचवा, छठा महीना शुरू हो गया है, सातवां शुरू हो गया, बट ये गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम है, तो ये एक संकेत होता है कि आपको लड़की होने के ज़्यादा स्कोप रहते हैं। बाकी हंड्रेड परसेंट ये कहीं नहीं लिखा, मेरा चैनल देख के लिंग में भेदभाव नहीं करता, ना ही ये चीज़ मैं सिखाती हूँ। सिर्फ अपनी वीडियोस में ना मैं आपसे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ जो कि मेरे गर्भ अवस्था में मेरे साथ से, और कई ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिन्हें बेबी बॉय या बेबी गर्ल हुआ है, उनके भी बताए हुए कई सिम्टम हैं जो कि आपको मैं हर वीडियो में बताती रहती हूँ। बाकी आपके साथ ये हंड्रेड परसेंट मैच हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, और ऐसा मैं भी नहीं कहती, क्योंकि देखिए प्रेगनेंसी की सबकी जर्नी अलग होती है, किसी की भी आप स्टोरी सुनोगे तो सबकी अलग होगी, है ना। कब कभी भी एक दूसरे की अगर स्टोरी सुनोगे तो मैच नहीं होती है। वो इसीलिए मैच नहीं होती क्योंकि सबकी प्रेगनेंसी अलग है, सबके हार्मोन्स बॉडी के अलग है। तो वीडियो को एंजॉय लीजिएगा, किसी गलत धारणा से इस वीडियो को मत देखिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने का मकसद उन महिलाओं के लिए जिन्हें गर्भ अवस्था में बहुत ज़्यादा जानने की उत्तेजता होती है, मेरे क्या होगा बेबी बॉय या बेबी गर्ल, उनकी उत्तेजता को कुछ कम कर सकूँ, इसलिए ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। क्योंकि प्रेगनेंसी जर्नी ही एक ऐसी जर्नी है जिसमें कई बार मन में आ ही जाता है, चाहे पाँचवा महीना चाहे छठा महीना, कभी ना कभी टिल नौवें महीने तक तो बहुत ज़्यादा क्रेविंग बढ़ जाती है कि जल्दी बेबी हो जाए, जल्दी पता लग जाए क्या होगा, लड़का या लड़की। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। फिर मिलती हूँ किसी नए टॉपिक में किसी नई वीडियो के साथ। तब तक अपना पूरा ख्याल रखिए, घर का खाना खाओ, हेल्दी खाना खाओ, चटाके मसालेदार वाले खाने से दूर रहो और जितना हो सके पानी भरपूर मात्रा में पियो। एक गैस बनने का रीज़न भी होता है पानी कम पीना। गर्मियाँ हैं तो नींबू पानी, पानी, नारियल पानी भर भर के पियो ताकि आपकी बॉडी हाइड्रेट रहे, डिहाइड्रेशन ना हो, जिससे आपको कब्ज भी नहीं होगी। तो मिलती हूँ नई वीडियो में, तब तक के लिए भी टेक केयर, बाय बाय।